सबसे पहले तो देखिए ओवर ड्यू है रिंग पे लेटर का, ठीक है। और यहाँ पे डेली का प्लेंटी चार्ज कितना लग रहा है, तो यहाँ पे पाँच सौ सड़सठ रुपया डेली प्लेंटी लगाया जा रहा है। तो देखिए आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप रिंग पे लेटर एप्लीकेशन से लोन लिए हैं और उसका पैसा चुका नहीं पा रहे हैं, किसी कारणवश से आपको कोई समस्या है और आप पैसा नहीं चुका पा रहे हैं, तो क्या करना चाहिए। देखिए मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे अभी व्हाट्सएप पर बात किया और मुझे ये सवाल किया कि सर मेरे जो है ओवर ड्यू हो चुका है और मेरे पास अभी एक भी रुपया पैसा नहीं और कंपनी का बार बार यहाँ पे कॉल कर रहा है और मुझे परेशान कर रहा है और साथ में ये भी धमकी दे रहा है कि अगर आप पैसा का पेमेंट नहीं करेंगे तो एजेंट आपके घर पर भेजेंगे, आपके ऊपर लीगल एक्शन लेंगे और आपको जो है जेल तक हम भिजवा देंगे। तो फ्रेंड इसी टॉपिक में आज हम बात करने वाले हैं कि क्या रिंग पे लेटर का पैसा नहीं चुकाने पर क्या होता है, डिटेल्स में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि कोई भी कंपनी रिंग पे लेटर नहीं, कोई भी कंपनी हो, अगर आपको परेशान कर रहा है तो कैसे कर कर आपको बचना चाहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल वाले नोटिफिकेशन को भी अलाउ करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूँ। तो फ्रेंड सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि रिंग पे लेटर एक ऐसा लोन एप्लीकेशन है कि जो आपको क्रेडिट लिमिट प्रोवाइड करवाता है, जो कि महज आपको पंद्रह दिन के लिए लिमिट देता है और उसी लिमिट के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे आपको चार्ज लगाया जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप रिंग पे लेटर के प्ले स्टोर पर ले जाके मैं आपको जो डिटेल्स यहाँ पे बता रहा हूं उस डिटेल्स को अगर आप मैच करेंगे और जब आप लोन लेंगे उसके बाद जो आपके ऊपर चार्ज लगाया जाएगा उसमें काफी अंतर होगा। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ विथ प्रूफ, ठीक है। सबसे पहले आप समझिए जो कंपनी जी जो भी है रिंग पे लेटर कैसे लोगों को बेवकूफ बना रहा है, इसको पहले समझिए। तो देखिए अगर इसका अबाउट सेक्शन को हम यहाँ पे खोले हैं रिंग पे लेटर, तो यहाँ पे कंपनी दावा करता है कि भैया हम आपको पैंतीस हजार का अप टू लिमिट प्रोवाइड करवाते हैं और जीरो एक्टिवेशन फी लेते हैं, जीरो हिडन चार्ज लेते हैं और जीरो ट्रांजेक्शन फी लेते हैं। लेकिन सच्चाई कुछ है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, सच्चाई कुछ और अलग है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये कार्ड भी प्रोवाइड करवाता है और रिंग पे लेटर यहाँ पे डिजी लॉकर से कनेक्ट होता है, कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स देना, आधार कार्ड पैन कार्ड, आपको लोन मिल जाता है। इंस्टेंट जो है पैंतीस हजार का लोन अभी अप्रूव करता है। लेकिन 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 यहाँ पे जैसे कि इस पेज को अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं कि जीरो एक्टिवेशन फी, ये बात तो सही है, जीरो एक्टिवेशन फी है, zero hidden charge, zero hidden charge नहीं है, बहुत सारे चार्ज है इसमें। प्लेंटी का अलग चार्ज है और कॉन्सुलेट चार्ज अलग है, अदर सर्विस चार्ज अलग है और यहाँ पे जीरो ट्रांजेक्शन फी पे भी नहीं मिलता है, ये भी याद रखिए। मैं आपको विथ प्रूफ दिखा रहा हूँ। देखिए मैं चलता हूँ सीधे व्हाट्सएप पर और मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ जो मुझे यहाँ पे भेजा गया, विथ प्रूफ मैं बात करता हूँ, ऐसा नहीं कोई भी मैं जानकारी जो आप लोगों को दूंगा वो सटीक दूंगा, ऐसा कोई भी गलत इंफॉर्मेशन आप लोगों को मैं देता नहीं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे व्हाट्सएप ओपन किया हूँ तो देखिए यहाँ पे लोन अमाउंट जो है पहले जो लिया गया था इंसेंट लोन, यहाँ पे देखिए ऊपर में जो आपको दिखाई दे रहा है ना, इस, इसको देखिए, ठीक है, यहाँ पे बासठ सौ पच्चीस रुपया क्रेडिट किया गया था बैंक में। पाँच दिन का डिले है, यहाँ पे देखिए पाँच दिन का डिले है और पाँच दिन में टोटल जो प्लेंटी लग गया वो पाँच सौ सड़सठ रुपया का प्लेंटी अभी तक लग चुका है। और अगर ये पैसा नहीं चुकाता है, ठीक है, तो ये प्लेंटी दिन के दिन बढ़ते चला जाता है और ये प्लेंटी इतना बढ़ेगा कि मत पूछिए, आपको प्रत्येक दिन रियलाइज होगा कि मुझे इसका पैसा चुकाना चाहिए। दरअसल यहाँ पे जो लोन ऐप्स है ना, ये आपको जो है यहाँ पे डरवा रहे हैं, डरवाने का काम कर रहे हैं ताकि आपको डर लगे और इसका पूरा पैसा आप पेमेंट करें। यहाँ पे समस्या ये हो रहा है कि अगर आप सही टाइम पर पेमेंट कर रहे हैं तो इनका जो प्रोसेसिंग फी है, जो ट्रांजैक्शन चार्ज है, वो तो आपसे ले ही रहा है, लेकिन थोड़ा सा भी लेट करते हैं तो इतना ज़्यादा कॉल आता है कि आपको यहाँ पे परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दिन में 10-10 बार आपको कॉल किया जाएगा, एजेंट आपके घर पे आने की धमकी दिया जाएगा या लीगल एक्शन जो है आपके ऊपर करने का यहाँ पे बताया जाएगा। तो ये जो सारा चीज़ है, तो ये क्या सच में होता है, ये भी चीज़ जानना है। तो चलिए मैं आपको इसी टॉपिक के ऊपर बात करता हूँ। क्या इस कंपनी के पास ये ऑथराइज है कि किसी के खिलाफ इतना चार्ज लगा दे या तो फिर ये लोगों को जो है रिकवरी के लिए इतना ज़्यादा परेशान करे? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो पैंसठ सौ पच्चीस रुपया का लोन मिला था उसमें से बैंक अकाउंट के अंदर संतावन सौ पच्चीस रुपया गया, जो चार्ज है वो कट गया। यहाँ पे इंटरेस्ट बताया गया कि चौबीस परसेंट का इंटरेस्ट है, लोन मिला है पंद्रह दिन के लिए। और पहला पहला जो आपका ई एम आई कटेगा वो पैंसठ सौ उन्नबे रुपया, दूसरा यहाँ पे कटेगा तीन सौ छब्बीस रुपया, वो भी कितना, यहाँ पे देखिए चार फरवरी 2025, यहाँ पे कंपनी अपना क्लियर है कि भैया हम आपको यहाँ पे जो दो साल का भी टाइम दिए हैं और यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे पंद्रह दिन का टाइम मिला है, ठीक है। चलिए अब मुद्दे पर आते हैं कि क्या कंपनी का ये ऑथराइज है, ये किसी के खिलाफ लीगल एक्शन लेता है। तो मैं आपको बताऊं कि अगर ये लोन आपका सिबिल के ऊपर रिपोर्ट कर रहा है, सबसे पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं, तो देखिए जो सवाल ये कर रहे हैं ना कि एजेंट घर पे आता है ये नहीं आता है, तो उसको मैं बता दूं कि अगर आप ऐसे सिटी ऐसे जगह पे रह रहे हैं जिनका जहां पे इन जो ring pay later का जो ऑफिस वगैरह होगा, तो हो सकता है कोई आपके घर पे आ जाए विजिट करने के लिए, क्योंकि आपको पैसा दिया है तो पैसा रिकवर करने के लिए आ सकता है। तो ये है। और दूसरा यहाँ पे देखिए लीगल एक्शन का जहां तक बात रहा तो लीगल एक्शन जल्दी से होता ही नहीं, मैं आपको क्लियर बताऊं, क्योंकि ये जो लोन है ना अनसिक्योर्ड लोन है, अनसिक्योर्ड लोन है और अगर वो लीगल एक्शन लेगा तो लीगल डॉक्यूमेंट्स भी देना होगा। जैसे कि आपने जो लोन लिया है उसके अकॉर्डिंग आपसे आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सारा डिटेल्स लिया गया, आपने अपना बिल्कुल सही डॉक्यूमेंट्स दिया, उसके बाद ही लोन लिया। तो अगर ये कंपनी लीगल एक्शन ले रहा है लोगों के खिलाफ, कस्टमर के खिलाफ लेगा, तो उनको भी सटीक जानकारी देना होगा, जिसमें उनको बताना होगा कितना दिन के लिए लोन लिया है, कितना दिनों के लिए लिया है, आप कितना इंटरेस्ट लगाए हैं, कितना चार्ज लगाए हैं। तो अगर वो कंपनी यहाँ पे बताएगा कि भैया सात हजार का लोन मैंने इसको दिया है और अभी ये पैसा नहीं दिया है मुझे साल भर से, और इसको मैं डेली पेनल्टी लगा रहा हूँ, डेली पाँच सौ का पेनल्टी लगा रहा हूँ, महीने में पंद्रह हजार लगा दिया हूँ, और अभी एक साल से नहीं दिया है तो इसका जो लोन अमाउंट है वो एक लाख पार हो गया। तो ऐसा कौन सा कोर्ट है और ऐसा कौन सा प्रावधान है जिसमें ये इसको बोला जाएगा कि सात हज़ार का लोन के बदले में आप एक लाख से भी ज्यादा पेमेंट करो? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, आपको बिल्कुल नहीं डरना है। जो भी लोन अमाउंट आपने लिया है उससे एक भी रुपया आपको ज्यादा पेमेंट करने का नौबत ही नहीं आएगा, मैं आपको बता दूं। लेकिन आपको यहाँ पे हिम्मत रखना होगा, पैशन रखना होगा। ऐसा नहीं कि अगर आपको ज्यादा परेशान कर रहा है तो आप परेशान हो जाते हैं और आप जो भी है वो करते हैं, ऐसा कुछ नहीं करना है आपको। मैं आपको क्लियर बताऊं, देखिए सबसे मेन जो पॉइंट है, जो बात है, उसको समझिए। सबसे पहले तो देखिए लोन आप क्यों लिए? लोन तो आप तभी लिए जब आपको रिक्वायरमेंट था, पैसे की नीड था, आपको कहीं से मदद नहीं मिल रहा था, तो ये लोन कंपनी आपको लोन प्रोवाइड किया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए कि जैसे आप टाइम पर जो है भी लोन आपको मिला वैसे टाइम पर आपको पेमेंट करना चाहिए। लेकिन अगर आपको कोई समस्या रहता है, जैसे पारिवारिक में कोई दिक्कत है या तो फिर आपका एक्सीडेंट हो चुका है, आपके पास रोजगार नहीं है, ऐसे में आरबीआई ने भी कहा है किसी भी कस्टमर को आप ज़्यादा परेशान नहीं कर सकते हैं। तो अगर ये लोन ऐप्स आपको रात के सात बजे के बाद या सुबह सात बजे से पहले कॉल करता है तो इनके खिलाफ लीगल एक्शन लीजिए, ठीक है। लीगल एक्शन अब कस्टमर लेगा कंपनी के खिलाफ, कैसे? तो उसके लिए इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है डब्ल्यू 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 डॉट जो ring pay later है उसको आप, उसमें भी आपको कंप्लेंट डालना है, दूसरा कंप्लेंट आपको आरबीआई में डालना है, तीसरा कंप्लेंट आपको कंज्यूमर कोर्ट में डाल देना है, ठीक है। तीन बार यहाँ पे आपको जो है मौका दिया जा रहा है कंप्लेंट करने का, तीनों जगह आपको कंप्लेंट करना है कि देखिए मैंने तो लोन लिया है, लेकिन मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं पैसा नहीं चुकाऊंगा, लेकिन मैं पैसा चुकाऊंगा, लेकिन मुझे परेशान जो कर रहा है इसके अकॉर्डिंग ये चीज गलत है, क्योंकि आरबीआई ने साफ कहा है कि किसी भी लोन ऐप्स को परेशान करने का अधिकार नहीं है, ना ही आपके घर पे जा सकते हैं एजेंट, और अगर जाते भी हैं तो वो सिर्फ रिकवरी के लिए ही जाएगा, ऐसा नहीं कि गया उनके साथ गाली गलौज करते हैं, मारपीट करते हैं, धमकी देते हैं, ये सारा चीज गलत है। एजेंट भी आता है तो उनको प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स लीजिए कि आप Ring pay later से आए हैं तो आप मुझे प्रूफ दिखाइए कि हाँ आपने Ring pay later से आया हुआ है, मैंने कितना का लोन लिया, कितना दिनों के लिए लिया है। अगर ये सारा चीज डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो प्रूफ कर पा रहा कि हाँ Ring pay later है वाला ही है, तब जाके उनसे कोई बातचीत कीजिए, अन्यथा जो, जो भी एजेंट आया कोई उसको जाने दीजिए, कोई दिक्कत होने जाने वाला है नहीं, ठीक है। तो ये तो हो गया। और यहाँ पे मैं और एक चीज बताऊं कि लीगल एक्शन की जहां तक बात होता है ना, तो कंपनी जल्दी से करता ही नहीं। ये तो बड़े कंपनी है, कर भी सकते हैं कि इनको, कि इनको अगर, इनको अगर आरबीआई से लाइसेंस मिला है तो इनको ऑथराइज भी किया हुआ है कि हाँ भैया आप पैसा के लिए रिकवर कर सकते हैं, लेकिन आप उसी में रिकवर कर सकते हैं जो कानून में बताया गया। ऐसा नहीं कि जबरदस्ती करते हैं, लेकिन ये लोन ऐप्स जो है बताते कुछ हैं और करते कुछ हैं। तो यहाँ पे आपको डरना नहीं है, पैसा जब आए तब पेमेंट कीजिए, जितना लिए हैं उतना ही पेमेंट करें। ऐसा नहीं कि पाँच हज़ार का लोन का पचास हज़ार आपको पेमेंट करना है। अगर होगा भी ज़्यादा कुछ तो लीगल एक्शन होगा, इसमें क्या होने जाने वाला। आपके पास भी अधिकार है, आपको भी राइट्स है, उनको भी राइट्स है, वो उनको वो जो लीगल एक्शन ले रहे हैं पैसा रिकवर करने के लिए, और आप उनके अकॉर्डिंग लड़ेंगे तो ये चीज़ आप वहाँ पे जताएंगे, ये चीज़ आप प्रूव करेंगे कि हाँ भैया मैंने तो लोन लिया था लेकिन इतना चार्ज किस बात का, ये चीज़ पे अगर आप अड़े रहेंगे तो लास्ट में कंपनी आपको ऑफर देगा, सेटलमेंट करेगा कि भैया जो भी लोन अमाउंट आपने लिए उसमें इतना इंटरेस्ट बन रहा है, ओरिजिनल मेरा कंपनी का इतना पैसा आप दे दीजिए। अगर आप उतना पैसा दे रहे हैं तो लोन क्लियर, लोन समाप्त।
ठीक है। तो जो जिन भी लोगों का ये मन में सवाल है, ये कमेंट कर रहे हैं, ये हमें व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर रहे हैं कि सर Ring pay later से लोन लिए डेली इतना चार्ज लगा रहा है, मुझे क्या करना चाहिए, पैसा देना चाहिए नहीं देना चाहिए। तो देखिए कुछ भी मैं आपको जो भी डिटेल्स बता रहा हूँ ना विथ प्रूफ बताऊंगा, तो विथ प्रूफ आप समझ गए होंगे और आप भी समझदार हैं। अगर आपको और भी जानकारी कुछ चाहिए, कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कीजिए, या तो फिर खुद, खुद आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं कि Ring pay later के यहाँ पे रिकवरी वाले किस प्रकार से हरासमेंट वगैरह करते हैं, तो वो सारा चीज देखकर आप सीख सकते हैं। मैंने इस वीडियो के अंदर यही चीज बताया कि अगर आप लोन लिए और पैसा आपके पास नहीं है, आप जो है सही टाइम पर पेमेंट करने में पर्याप्त नहीं हो पा रहे हैं, तो बिल्कुल डरना नहीं है, आराम से इसका पेमेंट आपको करना है, ठीक है। और अगर है तो पैसा आप दे दीजिए, क्योंकि आपको कंपनी ने लोन दिया है, उन कंपनी इसलिए लोन प्रोवाइड करवाता है क्योंकि वो आपसे कुछ ना कुछ कमाते हैं, इसीलिए वो लोन देते हैं, ठीक है। तो कुछ यही इन्फॉर्मेशन था जो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवाया और मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।